सब्सक्राइब कीजे वैदिक जोतिष शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही सबसे तेज वही चलता है जो अकेरा चलता है लेकिन दूर तक वही चाता है जो सबको साथ लेकर चलता है भलाई करना करतव्य नहीं आनन्द है क्योंकि यह स्वास्त और सुख में वृध्धी करता है असफलता के डर सी अपने सपनों को पूरा ना करने से ज़्याद अच्छा है कोशिश करने के बाद उनका तूट जाना आज का पंचांग 30 जून 2020 दिन मंगलवार असार मास के शुकल पक्ष की दश्मिति थी सम साथ बच कर 49 मिलट तक रहेगी इसके उपरांद एका दशिति थी प्रारम हो जाएगी स्वाती नामक नक्छत्र सुबर 4 बच कर 4 मिलट तक रहेगी इसके उपरांद विशाखा नक्छत्र प्रारम हो जाएगी आज का राहुकाल अर्थात अशुप्षम में दोपहर तीन बच कर पैतालिस मिलट से पांच बच कर पच्छिस मिलट तक रहेगा आज का भी जीत महुरत अर्थात सुप्षम में सुबह ग्यारा बच कर पच्पन मिलट से बारा बच कर पचास मिलट तक रहेगा आशेंद्रमत तुला राशी पर संचार करेगी और आश्यूरियम मिथुर राशी पर रहेंगी मकर राशे 30 जून 2020 देन मंगलवार अपने जैसे चुनोतियों और सत्ता शिनवेक्तियों से साचेदारी बनाने की कोशिश करें खुशाद में आपको जूटी असाय देने की कोशिश कर रही हैं लेकिन आपको उनकी बातों पर ध्यान नहीं देना हैं अपने आप से फैसले ले और उन पर जमी रहें आप काफी लंबे समय से घर करीदने की शोश रही हैं आप आप ऐसा कर शकती हैं आज के दिन खुब मचा करने का है इसका पूरा लाब उठें इस समय आपको अपनी रोज की दिन चरिय से छुट्टी लेनी चाहिए आप अपनी प्रीचनों के साथ आज घर पर अच्छे से समय बिता सकती हैं अगर कभी आपने घुमने चाने के बारे में नहीं सोचा है तो अप सोच भी सकती हैं परन्तु इस समय आपका चाना अच्छा नहीं रहीगा इसलिए घर पर ही सांती से समय बिताएं लंबे समय सटके हुए कार्य पूर्णा होते नजर आएंगी आपके कारे छेतर में नए उर्जा का संचार होगा उन्नती होगी रोजगार है तु दिये गए सक्षात कारों के रिणें आपके बंक्ष में आने के संकेत हैं आपके दोरे किये गे धार्मिक आर्यों से आपकी मानपत प्रतिष्ठा में वृत्धी होगी जीवन साथी से सम्मन मधूर खोते चाहेंगे, परवारिक सदर्शाग की बातों से प्रभावित हुँगे, संतान कोई सुप समचाल लाएंगे, पिता का सहीयोग आपको विशंपरिस्थीतियों सहायक होगा, भाईयों से सहायता प्राप्त होगी, परवार्श आपको लाब हो प्रेम जीवन के लिए समय निकाली शौधानिया मकर राशी के लोगों के लिए आज के दिन कुछ परशानियों से भरा रह सकता है उनको अपनी सेहत का देख भाल करना हूगा अज मकर राशी वाली पैसे के लेन देन भी ना करें लव लाइफ की बात करें तो आप से समझ और किसी भी रिस्ते के लिए जरूरी है आपने अपनी मन में अपने पार्टनर को एक सिहासन पर बैठा लिया है और अब आपके लिए उसकी बी गलती को स्विकार या माप करना बहुत मुश्किल हो रहा है हाला कि आपके अधीक सक्ती बरतनी से सब के लिए मुश्किले ही उपक्रम को पूरा समर्थन दे रहा है एवं आपकी नौकरी भी काफी अच्छी है परन्तु आपको अपनी धन पर धियान रखने की जवरत है जैसे कि हम सब जानते हैं कि पैसे पेड़ पर नहीं उगते आपको निकट के लोगों से अलोजना सुननी पर सकती है यह समय उनके स सुझाओ को माननी का है और साथ ही साथ अपनी खर्शीली आदतों को कम करने का भी शेहत की बात करें तो आपको यह बात बहुत ध्यान दे का समझने के आवशक्ता है कि आपका स्वास्ता आपकी संपती है और आपको इसका बहुत अच्छा और आपको इसका बहुत ध्यान आज स्वास सम्वंदित कोई कारेक्रम, कोई खेल या कोई अभ्यास काक्षा सुरू करने के लिए वहुत अच्छा दिन है। तेराकिय पाने सम्वंदित कोई अन्या, कारेकला विसेस लबकारी होंगे। अगर आप आज स्वास सम्वंदित कोई कार्यक्रम सुरू करते हैं तो उसके सफलता की संभावनाएं अधिक होगी आज का उपाए आज आप बंदरों को चने खिलें शुब रहेगा दोस्तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा मिलते हैं अगली वीडियो में आपका देश शुब हूँ